Hello friends, welcome to study with crazy Guru. Friends, DRDO Ceptam 10 A and A का एग्जाम है जो कंप्लीट हो चुका है। तो अब बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो मैसेज कर रहे हैं, कॉल कर रहे हैं, सर कट ऑफ क्या जाएगा, सर रिजल्ट कब आएगा, सर सर पोस्ट वाइज बता दे दीजिए, क्योंकि सब आते हैं और कट ऑफ पे ऐसे ही बता के चले जाते हैं किस, लेकिन और जो पोस्ट है वो हर एक डिपार्टमेंट के लिए अलग-अलग है। जैसे देखिए जेटीओ के टोटल कितना दस सौ इकसठ पोस्ट थे, वन थाउजेंड सिक्सटी वन पोस्ट थे। लेकिन क्या है कि हर एक डिपार्टमेंट में अलग-अलग पोस्ट थे और जो एग्जाम भी हुआ है ना, हाँ क्वेश्चन सेम था, लेकिन जो एग्जाम जो डिपार्टमेंट ए, पोस्ट है कटअप होगा जो अलग-अलग तैयार किया जाएगा। ओके, तो इसमें क्या है, जेटीओ के लिए अलग पोस्ट है, ए, स्टेनोग्राफर के लिए दोनों के लिए देख रहे हैं ना अलग-अलग पोस्ट है, वो भी कैटेगरी वाइज। उसके बाद एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट के लिए अलग पोस्ट है, उसके बाद स्टोर एंड सिक्योरिटी के असिस्टेंट के लिए अलग पोस्ट है और सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए अलग पोस्ट है, ड्राइवर जिसमें vehicle operator and fire engine driver इसका अलग पोस्ट है, उसके बाद फायरमैन इसका अलग पोस्ट है। तो कटअप कैसे सेम हो सकता है, कटअप तो अलग-अलग होगा। तो इसलिए मैंने एक काम किया है कि जो अपना अपने पास डाटा आया है वो डाटा के अनुसार आज का ये वीडियो, ये जो वीडियो है स्टोर असिस्टेंट ए जो कि इंग्लिश और हिंदी टाइपिंग के लिए था, उनके लिए ये कटअप रिजल्ट और इसमें क्या-क्या प्रोसेस है सारा जानेंगे, जिसमें रिजल्ट कब आएगा, कितने स्टूडेंट का रिजल्ट बनेगा, टाइपिंग टेस्ट के लिए कितने स्टूडेंट को बुलाया जाएगा, सारा जो ये डाउट है ना आपके मन में, सारा डाउट आज इस, इस आज के इस वीडियो में समाप्त होने वाला है। तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि एडमिनिस्ट्रे जो स्टोर असिस्टेंट इंग्लिश टाइपिंग है जो कि टोटल पोस्ट कितना था 134, जिसमें कैटेगरी वाइज यूआर के लिए कितना 80, ईडब्ल्यूएस के लिए कितना 12 पोस्ट है, ओबीसी के लिए कितना 26। सर आप ये कैसे बता रहे हैं, देखिए ऊपर दिया हुआ है ना, आप भी देख सकते हैं, ये नोटिफिकेशन तो आपके पास होगा ही। सेम उसी तरह देखिए एसटी के लिए 6 है और ये एससी के लिए 10 है। और उसके बाद देखिए हिंदी टाइपिंग के लिए बहुत कम सीट था, 4 था, जिसमें जनरल 2 और ओबीसी 1 और एससी 1 थे। ओके, तो इतने ये इतने पोस्ट के लिए थे। उसके बाद तो आज क्या होगा कि एक पोस्ट के लिए सर कितने स्टूडेंट का मतलब ये बता दीजिए आप, जो टोटल जो स्टोर असिस्टेंट है इसमें इंग्लिश और हिंदी टाइपिंग में कितने कितने स्टूडेंट को ए, टाइपिंग टेस्ट के लिए, यानी कि सीबी जो ट्रायल टू एग्जाम है जिसमें क्या होगा, इसमें फिजिकल नहीं है। मैं फिर से बता दूं कि स्टोर असिस्टेंट में फिजिकल नहीं होगा, केवल और केवल टाइपिंग टेस्ट होगा। ओके, जिसमें इंग्लिश वालों के लिए इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट होगा और हिंदी वालों के लिए हिंदी टाइपिंग टेस्ट होगा। तो क्या है ना कि कैसे टेस्ट लिया जाएगा उस पर स्पेशल वीडियो लाएंगे। इसलिए ना हम बोल रहे हैं कि जो स्टडी विथ क्रेजी गुरु का टीम है जो आपको अभी छोड़ने वाला नहीं है। यहाँ पे क्या है, Information plus education is equal to selection. आप बोलिएगा सर ये क्या है? इंफॉर्मेशन टाइम टू टाइम। कितने सारे स्टूडेंट हैं जो अभी कॉल कर रहे हैं, सर मैंने तो आपका इन्फॉर्मेशन देखा ही नहीं, एग्जाम मिस हो गया, एडमिट कार्ड नहीं डाउनलोड कर पाया, सर मैं दूसरे एग्जाम में बिजी था। तो इसलिए ना यहाँ पे क्या है कि information plus education is equal to selection. Information time to time मिलेगा तब ना जाके आप एडुकेशन वो अनुसार कीजिएगा, वो अनुसार अपना टाइम टेबल पूरा फिट कीजिएगा, तब ना जाके सिलेक्शन होगा। तो education plus information plus education is equal to selection, इस पे काम जो अपना वर्क है, टीम है, टीम वर्क कर रहा है। तो इसलिए ना बोले हमारे साथ बने रहिए। तो बने रहने के लिए सिंपल Telegram group है, वहां ज्वाइन कर लीजिए, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो कितना स्टूडेंट को बुलाया जाएगा सर, टॉपिक से क्यों भटक रहे हैं सर, टॉपिक पे आइए ना, तो आ गए हैं। देखिए ए, एक पोस्ट के लिए आठ लोगों को बुलाया जाएगा टाइपिंग टेस्ट के लिए। सर ये कहाँ से आप बता रहे हैं? भैया नोटिफिकेशन आप सही से देखो, इसलिए ना इन्फॉर्मेशन आपको हम दे रहे हैं। वन रेशियो एट के रूप में आपको बुलाया जाएगा, यानी कि एक पोस्ट के लिए आठ लोगों को बुलाया जाएगा, आठ जो आ, जो आठ कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। ओके, और मेल और फीमेल दोनों इसमें कैंडिडेट है स्टोर असिस्टेंट में। तो देखिए मेल एंड फीमेल दोनों है। तो यहाँ पे आपके टा-, सर टाइपिंग टेस्ट कहाँ है ये बता दीजिए, टाइपिंग टेस्ट के लिए कहाँ। देखिए टू पास ट्रायल टू में टाइपिंग टेस्ट जो है वो किन किन पोस्ट के लिए, administrative assistant and store assistant, जिसमें इंग्लिश रहेगा तो इंग्लिश का टाइपिंग टेस्ट करवाया जाएगा और हिंदी वालों के लिए हिंदी करवाया जाएगा। ओके, और सर फिजिकल के लिए तो फिजिकल केवल फायरमैन का होगा, किन के किन के, fireman, security assistant and fire engine driver. ये व्हीकल ऑपरेटर का फिजिकल नहीं होगा, उनको केवल Skill Test होगा। तो चलिए उस पर स्पेशल बाद में चर्चा करेंगे। तो कितना पोस्ट है टोटल इंग्लिश टाइपिंग के लिए एक सौ चौंतीस पोस्ट है। तो एक सौ चौंतीस गुने आठ कीजिएगा, एक सौ चौंतीस गुने एट, एक सौ चौंतीस गुने एट कीजिएगा इंग्लिश टाइपिंग में, तो कितना द एक हजार बहत्तर, दस सौ बहत्तर स्टूडेंट है जिनको वन थाउजेंड सेवेंटी टू स्टूडेंट को क्या होगा, टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। कैटेगरी वाइज अलग है, जैसे देखिए जनरल में कितना अस्सी है तो अस्सी, अस्सी, एट्टी इंटू एट, अस्सी गुने आठ तो छः सौ चालीस स्टूडेंट को बुलाया जाएगा। ई डब्ल्यू एस का बारह इंटू आठ यानी कि छियानवे को, ओ बी सी को कितना छब्बीस है तो छब्बीस इंटू एट यानी कि दो सौ आठ कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। एस टी, एस टी को कितना सिक्स इंटू एट, फोर्टी एट को बुलाया जाएगा। वही एस सी है, एस टी में कितना टेन इंटू एट यानी कि एट्टी को बुलाया जाएगा यहाँ पे। और एक्स सर्विसमैन एक ही पोस्ट है तो एक पोस्ट है यानी कि यहाँ पे आठ कैंडिडेट को ही बुलाया जाएगा। पी डब्ल्यू बी डी इसमें टोटल सेवन, ये मतलब देखिए ये ग्रुप वाइज है, जो ग्रुप में आप आते हैं, देखिए ये है ना cat, cat A, cat B, cat C, जिस ग्रेड में आप आते हैं तो इसमें टोटल सेवन पोस्ट है, यानी कि सेवन इंटू एट यानी कि फिफ्टी सिक्स कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। अब एक जो डाउट है वो हमेशा आपके मन में रहता होगा। सर एक बात बताइए, जो यूआर का कट ऑफ हमेशा ज़्यादा क्यों जाता है और इसका सीट भी देखिए 80 है, यानी कि छः सौ एक हज़ार बहत्तर में से 640 किन को बुलाया जाएगा, यूआर का। लेकिन यूआर का ही कट ऑफ हमेशा हाई क्यों जाता है, ये आपके मन में हमेशा डाउट रहता है। क्यों रहता है मैं बता रहा हूँ। देखिए मान लीजिए कि टोटल मानने के लिए बोल रहे हैं, फाइनल डाटा नहीं दिया है कि स्टोर असिस्टेंट इंग्लिश में कितने स्टूडेंट ने फॉर्म अप्लाई किए हैं। तो मान लीजिए कि इसमें तीस हज़ार स्टूडेंट है जो कि तीस हज़ार नहीं बीस हज़ार काफ़ी स्टूडेंट है जो कि एग्जाम दिए होंगे इसका। ओके, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट आप भी सेंटर पे भीड़ बहुत कम देखते होंगे। तो बीस हज़ार ऐसे कैंडिडेट है जिस एग्जाम दिए हैं। बीस हज़ार में से क्या किया जाएगा आपको, बीस हज़ार में से ऊपर ऊपर जिसका मार्क्स रहेगा ना, मान लीजिए कि आपका मार्क्स कितना है, सेवेंटी, सेवेंटी है, मैक्सिमम मार्क्स स्कोर करने वाले हैं ना, सेवेंटी मैक्सिमम होगा, मैं बता दे रहा हूँ, क्योंकि सेवे, सिक्सटी मिनट, साठ मिनट में सेवेंटी फाइव क्वेश्चन करना एक मतलब टफ है, टाइम उसमें कम था। ओके, और उसमें भी मैथ और रीजनिंग का ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते थे, तो वो कारण सही सही वो जो मैक्सिमम, जो मैं ये बोल रहा हूँ कि सबसे ज़्यादा जो सेवेंटी सही सही करके आए होंगे, सिक्सटी फाइव टू सेवेंटी इसके बीच रहे होंगे। तो क्या है कि ऊपर बीस हज़ार है तो ट्वेंटी के है, बीस हज़ार है, बीस हज़ार में से सबसे पहले ऊपर ऊपर मलाई लिया जाएगा, मतलब कि जिसका सबसे ज़्यादा नंबर रहेगा ना उसको 640 को लिया जाएगा। वो ये नहीं देखेंगे कि वो ई डब्ल्यू एस से है, वो ई, वो किससे है, ओ बी सी से है, वो एस टी से है, एस सी से है, ई एस एम से है, P W D, P W B D से है, वो ये नहीं देखेंगे। सीधा क्या करेंगे, जिसका सबसे हाईएस्ट रहेगा 640 ऊपर ऊपर से 640 अभ्यर्थी को लेंगे। ये कारण है कि जो यूआर का जो जनरल का कटअप है ना, यूआर मतलब अन रिजर्वेशन, अन रिजर्वेशन मतलब उसमें कोई भी जा सकता है, कोई भी फाइट कर सकता है। तो वो कारण है कि जो 640 बीस हजार में से घटा दीजिए, जिनका नंबर है, जो नंबर है जो ऊपर ऊपर है उनको ले लिया जाएगा। उसके बाद जो कैंडिडेट बचेंगे ना उनको जैसे ई डब्ल्यू एस में डिवाइड किया जाएगा, ओ ओ बी सी, अब यहाँ से डिवाइड, डिवाइड आ जाएंगे कि अपना जो कैटेगरी है उसी में रहेंगे। ओके, ई डब्ल्यू एस अलग हो जाएगा, ओबीसी अलग हो जाएगा, एसटी अलग हो जाएगा, एससी अलग हो जाएगा, ईएसएम अलग हो जाएगा और पी, पीडब्ल्यूबीडी अलग होगा। तो यहाँ आके क्या होता है, कैटेगरी वाइज डिवाइड होता है, यानी कि अनरिजर्वेशन। वहाँ तो ऊपर ऊपर मलाई ऊपर मार लेते, ऊपर से ले लेते हैं, उसके बाद नीचे जो मलाई के नीचे रहता है ना उसको क्या करते हैं, E S E W S है ई डब्ल्यू एस में डालते हैं, ओबीसी है ओबीसी में डालते हैं, एस टी है एस सी एस टी में डालते हैं, एस सी है तो एस, एस सी में डालते हैं, ऊपर ऊपर जिनका नंबर रहता है उनको लेते हैं। सेम उसी तरह हिंदी टाइपिंग में कितना था, हिंदी टाइपिंग में मात्र चार ही सीट थे, तो आ इंटू एट कीजिएगा थर्टी टू कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। थर्टी टू में से क्या करेगा, यूआर है चार, दो ही पोस्ट है तो सोलह कैंडिडेट यहाँ पे आएंगे, ओबीसी आठ और एससी आठ, बाद बाकी जो एक सर्विसमैन और बाद बाकी ई एस एम है ए, और ई डब्ल्यू एस है उनके लिए पोस्ट यहाँ पे जीरो है तो उनको नहीं बुलाया जाएगा। ओके, तो आप, आपने फॉर्म भी अप्लाई किया होगा। सर अब कटअप बता दो सर, बहुत रहा नहीं जा रहा है, जो इंपॉर्टेंट है सर कटअप बता दो। तो जादू था, जादू देख लिए थे लगता है आप, लेकिन अब मैं फिर से बता दूं कि कटअप रिजल्ट डेट पहले बता देता हूं, तब लास्ट में कटअप। रिजल्ट डेट देखिए मैक्सिमम 45, 40 से 45 डेज में ये रिजल्ट दे देते हैं, इससे प्लस माइनस टेन डेज लेके चलिएगा, यानी कि आपका रिजल्ट है ना वो आप ये समझ लीजिए कि आपका रिजल्ट है एक मई से लेके पंद्रह मई के बीच में आपका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। सर टाइपिंग टेस्ट इसके कितने दिन बाद होगा? बीस से पच्चीस दिन बाद, मान लीजिए एक महीना आपको टाइम दिया जाएगा, मैक्सिमम एक महीना, यानी कि अगर मान लीजिए एक मई को आता है ना तो आपको जून में एक जून के करीब आपको टाइपिंग टेस्ट ले लिया जाएगा। ओके, तो ये भी समझ गए जो टाइपिंग टेस्ट कब लिया जाएगा और कितने स्टूडेंट को बुलाया जाएगा, तो समझ रहे हैं ना, जो एक हज़ार बहत्तर स्टूडेंट इंग्लिश टाइपिंग के लिए और ये जो बत्तीस स्टूडेंट थर्टी टू स्टूडेंट है जो कि हिंदी टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा। ओके, तो रिजल्ट डेट हम लोग देख लीजिए एक मई से लेके एक मई से पंद्रह मई, पाँच दिन आगे पीछे ले लीजिए। ओके, तो ये हो, होते रहता है। तो उसके बाद सर कटअप बता दीजिए, सर रहा नहीं जा रहा है सर। तो देखिए कटअप मैं बता रहा हूँ, कटअप ओपन होके आ जाए अपना slide open, yes cut off आ गया। अब ये देखिए इंग्लिश टाइपिंग के लिए सबसे पहले हम बता दें, और ये जो कटअप बता रहे हैं ना इसमें प्लस निगेटिव मार्किंग नहीं था तो कटअप हाई जाएगा। एग्जाम भी है जो एकदम इजी इजी क्वेश्चन पूछे जा रहे थे, और सबका क्वेश्चन जो फायरमैन के लिए दे रहे थे उनका भी क्वेश्चन सेम था, व्हीकल ऑपरेटर था उनका भी क्वेश्चन एकदम इजी इजी क्वेश्चन पूछे जा रहे थे। तो इसमें क्या करना है, प्लस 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 टू ही ले, प्लस वन ही लेके चलना है जो कटअप बताएंगे, लेकिन माइनस के थ्री लेके चलना है, प्लस माइनस थ्री लेके चलिए, यानी कि प्लस ये मान लीजिए सिक्सटी सेवन है यूआर में मैक्सिमम, तो सिक्सटी एट लेके चलिए मैक्सि, मैक्सिमम जा सकता है। लेकिन यहाँ यूआर जनरल है सिक्सटी टू लेके मिनिमम चले हैं तो यहाँ पे आपको सिक्सटी भी जा सकता है, डिपेंड करता है। जे, जैसे देखिए जनरल का जो कटअप है अपना सिक्सटी टू से सिक्सटी सेवन, बासठ से सड़सठ के बीच में कटअप जाएगा। ई डब्ल्यू एस सर ये कहाँ से आप पता किए? देखिए हमारे पास शुरू से ही इसका information plus education is equal to selection. Information भी दे रहे हैं, एडुकेशन भी दिए हैं, शुरू से अपना बुक भी लिए हैं। बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो अच्छा परफॉर्मेंस करके आए हैं, एकदम खुशी खुशी कॉल कर रहे हैं, सर मेरा एग्जाम अच्छा गया, सर बहुत अच्छा, मतलब फोड़ के आ गए हैं एग्जाम, जितना क्वेश्चन करके आए हैं सही सही। तो इसलिए ना कॉल आ रहा है, मैसेज आ रहा है, तो वहाँ से इन्फॉर्मेशन जो आंकड़ा है उससे मतलब एवरेज लेके चला हूँ। तो देखिए सिक्सटी टू सिक्सटी सेवन, और ये किसके लिए कट ऑफ है, सबका कट ऑफ अलग अलग जाएगा। ये मत सोच लीजिएगा सर ये फायरमैन का है क्या, सर असिस्टेंट का है क्या, एडमिनिस्ट्रेटिव सर व्हीकल ऑपरेटर का नहीं, ये स्टोर असिस्टेंट इंग्लिश और हिंदी टाइपिंग के लिए है। जनरल का जो कट ऑफ जाएगा वो कितना, 62 से 67, ईडब्ल्यूएस का कितना 58 से 63, ओबीसी का कितना 59 से 64, एसटी का कितना 53 से 58 और एससी का कितना 55 टू 60 और एक सर्विसमैन का कितना जाएगा, एक सर्विसमैन का जाएगा कितना फिफ्टी, फिफ्टी टू फिफ्टी फाइव। और जो पी ये सर इसका तो बता ही नहीं, ये जो P W, P W B D है तो इसका समझ लीजिए thirty five to thirty five to forty five, ये इसी के बीच में लेके चलिए। ओके, तो ये तो हो गया। तो इसको, इसका क्या है कि आपको इसमें क्या है माइन मतलब नीचे प्लस माइनस थ्री यानी कि प्लस माइनस टू भी लेके आप चल सकते हैं, यही कटअप रहने वाला है। ओके, जो रियलिटी है रियलिटी इससे नज़ारा नज़ारा जाएगा, नज़ारा कम, इसी बीच में रहने वाला है। ओके, और इस बीच में अगर आपका नंबर है तो आप तैयारी कर सकते हैं। ओके, क्योंकि देखिए नंबर ऑफ सीट है वो कम है और कैटेगरी वाइज अलग अलग फॉर्म डाला गया है। जैसे बहुत सारे कैंडिडेट है जिनका स्टोर असिस्टेंट में भी डाले थे, एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट में भी डाले थे, तो उनका एग्जाम सेम डे में पड़ गया था, तो कोई एक ही एग्जाम वो दे मतलब दे सके हैं, तो वो कारण है कि यहाँ कटअप भी अलग अलग रहेगा। तो यही कटअप रहने वाला है और यही कटअप रहेगा। और अगर ये कटअप है तो आप क्या कर सकते हैं, टाइपिंग टेस्ट का तैयारी कर सकते हैं और टाइपिंग टेस्ट का तैयारी में जुट जाइए क्योंकि आपको टाइम ज़्यादा नहीं मिलेगा उधर। ओके, और अभी से ही आपको तैयारी करना है। अब हिंदी वाले को सर बता दीजिए, तो हिंदी वाला में थोड़ा तीन नंबर माइनस कर दीजिए, जो यू आर में है माइनस थ्री नंबर कर लीजिए, इतना कटअप कम जाएगा। बोलिएगा सर ऐसा क्यों, नंबर ऑफ सीट कम है, तो इसमें फॉर्म भी कम गिरे हैं। ओके, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर कोई डाउट है तो हमसे पूछ सकते हैं, वो कहाँ पूछना है तो कमेंट में पूछना है। और नंबर तो हमारे जो शशि कुमार का नंबर है, जो डीआरडीओ में जो भी अभ्यर्थी शुरू से है तो उनके पास है ही, तो वहाँ भी आप ए, मैसेज पे कीजिएगा, ओनली व्हाट्सअप मैसेज कीजिएगा। ओके, कॉल ज़्यादा जरूरी होने पे ही कीजिएगा। और सेम इसी तरह एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट का भी, फायरमैन का भी, स्टेनोग्राफर का भी, जेटीओ का भी और ड्राइवर का भी कटअप एनालिसिस कराएंगे और सबका कटअप अलग-अलग रहने वाला है। ओके, तो कोई डाउट है तो हमसे पूछ सकते हैं। अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।